Hi everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं GEOMORPHOLOGY का चैप्टर KARST TOPOGRAPHY का पार्ट नंबर सेकंड। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें क्या पढ़ना है इसमें। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक जो है वो है इरोजनल लैंडफॉर्म्स। तो अगर आपको नोट्स चाहिए तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ जा सकते हो, चेक कर सकते हो, मिल जाएगा आपको नोट। एंड अगर आपको कोई और चैप्टर पढ़ना हो या फिर इसका पिछले वाला वीडियो पढ़ना हो तो वो आप जा सकते हो, प्लेलिस्ट गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ मिल जाएगा। ठीक है, तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं, हम देखते हैं। तो ये हमारा सबसे पहला जो होगा वो लैपिस होगा। तो इसमें पिनेकल्स एंड क्लिफ्स आते हैं। ये देखो इनका कैसा होता है diagram, swallows holes, sinking creek, karst window, doline, uvalas, पोल्जेस। ठीक है, ये हमारे इस तरह के होते हैं, इनका डायग्राम होता है। ये कुछ इस तरह का डायग्राम है जो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये देख लो कि कैसे बनता है ये। उसके बाद रॉक अदर देन लाइमस्टोन। अब ऐसा तो नहीं होता है ना, क्योंकि हम तो पढ़ ही रहे कि ये लाइमस्टोन से बना हुआ होता है पूरा का पूरा, जो भी हम अभी टोपोग्राफी के बारे में पढ़ रहे हैं। तो लाइमस्टोन के अलावा जो बगल में जो भी है हमारा ग्राउंड, ऐसा तो नहीं है ना कि वहाँ पे कोई रॉक्स नहीं होते हैं, उसके कुछ दूर बाद होते हैं, ऐसा नहीं होता है। तो वहाँ पे अदर देन लाइमस्टोन, ठीक है, मतलब जो भी रॉक्स हैं वो लाइमस्टोन के अलावा हैं। अब देखो उसके अलावा हमारे केव्स हैं। गुफाओं में तो बहुत सारे लोग गए भी होंगे, मतलब होती हैं छोटी छोटी गुफाएं भी होती हैं, बड़ी बड़ी भी होती हैं। तो बड़ी वाली को छोड़ दो, अभी हो सकता है छोटे छोटे गुफाओं में आप लोग गए हो तो जिसमें आपने ये देखा हो कि कुछ इस तरह से बने हुए होते हैं। ठीक है, ऊपर से भी ऐसे लटका हुआ आपको दिखेगा जो कि टूटता नहीं, एकदम पत्थर सा लगता है। बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, मूवीज़ में देखा होगा या फिर कोई भी वीडियोज़ वगैरह में। तो देखो इसको हम कहते हैं स्टालकाटाइट। ठीक है, और ये जो नीचे से होता है उसको हम स्टैलगामाइट कहते हैं। ये हमारा हो गया केव पिलर एंड ये हो गया हमारे केव्स, जिसमें जाने का तो रास्ता होता है बट बहुत ज़्यादा एकदम नैरो नैरो होता है। ठीक है, तो सबको समझ में आ गया ये डायग्राम। एंड अब हम इस डायग्राम को हटा करके इन सारे टॉपिक्स के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो हमारा है वो है लैपिस। ओके, इरोजनल लैंडफॉर्म्स का सबसे पहला हमारा क्या है, लैपिस। तो लैपिस क्या होता है, the highly corrugated and rough surface होता है ये। ठीक है, नालीदार होता है और इसका जो सरफेस होता है वो काफ़ी रफ होता है। तो हमने कल भी पढ़ा था कि जो हमारा क्या होता है KARST TOPOGRAPHY होती है उसमें सरफेसेस रफ होते ही हैं एंड कॉरुगेटेड होते हैं, जिसमें कि हमने ये भी देखा था कि उस पर नंगे पाँव चलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। ठीक है, और limestone lithology characterized by low rises and pinnacles, narrow cliffs and numerous solution holes is called lapis. ठीक है, इसमें जो राइजेस होते हैं, जो चोटियाँ होती हैं, जो शिखरें होती हैं, वो क्या होती हैं, वो लो होती हैं। ठीक है, और जो भी हमारे पास दरारें वगैरह जो भी होती हैं छोटी छोटी, वो काफ़ी एकदम नैरो होती है, काफ़ी एकदम संकीर्ण टाइप की होती हैं। And numerous solution holes is called lapis. और क्या होता है उनके सरफेसेस पे न्यूमरस सॉल्यूशन होल्स होते हैं, ठीक है, जिनको हम क्या कहते हैं, लैपिस कहते हैं। इन सबको मिलाकर के हमारा क्या बन गया, लैपिस। ओके, अब देखो एक ये भी चीज़ है, represent a fretted and fluted topography marked by small rills and coulees, minor rises and pinnacles and deep cliffs. एक सेम एकदम वही चीज़ है कि इसमें क्या होती है, स्मॉल रील्स एंड क्यूलेस होती हैं, छोटी छोटी नालियाँ होती हैं, माइनर राइजेस होते हैं, छोटी छोटी शिखरें होती हैं, ठीक है, एंड डीप क्लिफ्स और डीप, ओके, नैरो क्लिफ्स होते हैं। तो ये हमारे यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हम आगे बढ़ेंगे कि इनको बहुत सारे नाम से, मतलब डिफरेंट नेम से डिफरेंट पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड में बुलाया जाता है। जैसे क्लिन्स एंड ग्रिक्स, इसका ये कहाँ पे यूज़ होता है, नॉर्थ इंग्लैंड में। कैरन कहाँ पे यूज़ होता है, जर्मनी में। एंड बोगास कहाँ पे होता है, ईस्टवाइल यूगोस्लाविया, ठीक है, हो गया हमारा। Are generally formed due to corrosion of limestone. ये जो हमारे लैपिस हैं वो कैसे फॉर्म्ड होते हैं, जो लाइमस्टोन है हमारे उनके कोरोजन की वजह से होते हैं। और ये कहाँ पे होता है, along their joints with limestones are well exposed at the ground surface, ठीक है, इनके जॉइंट्स के साथ साथ ये कोरोजन होते हैं और उसकी वजह से क्या होता है, जो लाइमस्टोन होता है वो ग्राउंड सरफेस पे पूरी तरह से एक्सपोज्ड होता है, ठीक है, फैल जाता है एकदम से। अब हमारे पास क्या है, तो अब हमारे पास है सॉल्यूशन होल्स, ठीक है। सॉल्यूशन होल्स हमने लैपिस में देखा अभी, सॉल्यूशन होल्स क्या होता है वो देख लो, और इससे associated features. Chemically active rain water dissolves limestone and other carbonate rocks along their joints. इसमें भी क्या हो रहा है, इनके जॉइंट के साथ साथ जो लाइमस्टोन्स है और अदर कार्बोनेट्स हैं वो डिसॉल्व हो रहे हैं किससे, रेन वाटर से, ठीक है। And thus numerous types of solution holes are developed. और उसके बाद क्या होते हैं, न्यूमरस टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन जैसे कि sink holes, dolines etcetera develop होते हैं ग्राउंड सरफेस पे, ठीक है। तो समझ में आ रहा है कैसे हो रही है, एक्टिव रेन वाटर की वजह से जो लाइमस्टोन है वो अपने जॉइंट्स के साथ साथ और अदर कार्बोनेट मटेरियल्स के साथ साथ डिजॉल्व करते हैं, जिसकी वजह से सॉल्यूशन होल्स हमारे ग्राउंड सरफेस पे डेवलप्ड होते हैं, ठीक है, जिनको हम सिंक होल्स के नाम से जानते हैं, डोलाइंस वगैरह के नाम से जानते हैं, ठीक है। मतलब ये अलग अलग टाइप के होल्स हैं हमारे, ठीक है। स्मॉलर होल्स को हम क्या कहते हैं, सिंक होल्स कहते हैं, जो कि टू टाइप्स के होते हैं जनरली। पहला तो होता है फनल शेप्ड, सबने पढ़ा है फनल शेप्ड, ठीक है, और दूसरा क्या होता है, सिलिंड्रिकल शेप्ड का होता है, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, average depth ranges between three to ten metre. जो एवरेज डेप्थ होता है सॉल्यूशन होल्स का वो क्या होता है, थ्री टू टेन मीटर होता है, ठीक है। अब आगे हमारा gradual enlargement of sink holes due to continuous dissolution of limestones results in the coalescence of closely shaped sinkholes into one large hole which is called swallow holes, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या हो रहा है कि जो धीरे धीरे जो हमारे छोटे छोटे सिंक होल्स जो थे वो क्या करते हैं, एक साथ मिलते हैं और बड़ा सा सिंक होल बोल सकते हैं हम, एकदम क्रिएट करते हैं, ठीक है, या फिर बड़ा सा लार्ज होल एकदम क्रिएट करते हैं जिसको हम स्वेलो होल कहते हैं। ओके, अब हमारे पास क्या है, some swallow holes are further enlarge to due to continuous solution into larger depressions which are called dolines in karst region. अब क्या होता है, जो स्वेलो होल्स बन गए किससे, छोटे छोटे सिंक होल्स मिल करके बन गए स्वेलो होल्स, और अब जो स्वेलो होल्स हैं वो भी फर्दर अगर इनलार्ज होते जा रहे हैं कंटिन्यूअस सॉल्यूशन की वजह से, ठीक है, उनमें जो डिप्रेशन है, जो गहराई है वो बढ़ते जा रही है, तो वो हमारे क्या बन जाएंगे, डोलाइंस बन जाएंगे कार्स्ट रीजन के, ठीक है। आगे हमारे पास the solution holes enlarge due to collapse of some portion of upper surface because of the formation of cavities below the ground surface are called collapse sinks, ठीक है। जब सॉल्यूशन होल्स क्या होते हैं, इनलार्ज होते हैं, कैसे, some portions of upper surface जब उसके कोलैप्स करते हैं, जब ऊपर सरफेस जो भी है वो ढह जाते हैं सॉल्यूशन होल्स के कैविटीज़ बनने की वजह से, ठीक है, होल बनने की वजह से, तो क्या होता है, सॉरी देखो यहाँ पे क्या बता रहा है हमारा, solution holes enlarged due to collapse of some portion of upper surfaces because of formation of cavities below the ground surface. यहाँ पे ये हो रहा है कि जो हमारे कुछ सॉल्यूशन है वो इनलार्ज करते हैं, कैसे, जो ऊपर का जो भी है अपर सरफेस जो है वो ढहने लगता है। क्यों ढहने लगता है, क्योंकि हमारे जो नीचे हैं वो कैविटीज़ बनने लगते हैं बिलो द ग्राउंड सरफेस, तो उसे हम क्या कहते हैं, कोलैप्स सिंक्स। अब समझ में आ गया सबको, ठीक है। जब नीचे कैविटीज़ बनने लगती हैं तो ऊपर का जो भी होता है वो ढहने लगता है, अपर पोर्शन ढहने लगता है, उसकी वजह से जो सॉल्यूशन होल्स हैं वो इनलार्ज होते हैं और उसे हम कहते हैं कोलैप्स सिंक्स, ठीक है। अब हमारे पास आगे क्या है, आगे हमारे पास a feature almost similar to decline doline in appearance but with shallow depth and longer larger areal extent is called solution pan, ठीक है। अब एकदम सिमिलर है, डोलाइन से सिमिलर अगर कुछ बन रहा है वैसा ही, लेकिन उसका जो डेप्थ है वो शैलो है, लार्जर है और एक्सटेंड कर रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे, सॉल्यूशन पैन कहेंगे। Okay, sometimes the floor of dolines is plugged due to deposition of clay with the result of water cannot percolate downward and thus doline is filled with water. तो कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारा डोलाइन है, ऐसे जो भी है डोलाइन जिस तरह का भी शेप होता है, उसके फ्लोर पे क्या होता है, क्ले जमा हो जाता है एंड उसकी वजह से जो हमारे पानी होते हैं, जो रेन वाटर्स होते हैं, वो नीचे नहीं जाता, पर्कुलेट नहीं कर पाता है, तो जो पानी रहेगा वो यहीं पे जमा हो जाएगा, ठीक है। तो such dolines full of water are called karst lakes. तो इसे हम क्या कहेंगे, ऐसे डोलाइंस को कार्स्ट लेक्स कहते हैं, ठीक है। अब जो रॉक वॉल स्टीप्ड है, depression caused by collapse of ground surface, ground surface के कोलैप्स करने की वजह से क्या होते हैं, जब रॉक शेप्ड स्टीप डिप्रेशंस बनते हैं तो उन्हें हम कॉकपिट्स कहते हैं, ठीक है। अब आगे हमारे पास karst window is formed due to collapse of upper surface of sink holes और डोलाइंस। जो अपर सरफेस होते हैं सिंक होल्स के एंड डोलाइंस के, जब बोट आते हैं, कोलैप्स करते हैं, तो क्या बनता है हमारा, कार्स्ट विंडो बन जाता है। Extensive depressions are called uvalas. जो एक्सटेंसिव डिप्रेशंस बहुत ज़्यादा होते हैं डिप्रेशंस, उन्हें हम युवालाज कहते हैं, which are up to 1 kilometre across, ठीक है।
Formed in a number of ways. अब देखो ये बहुत सारे वेज में फॉर्म्ड करते हैं, रीज़न बहुत सारे होते हैं। तो पहला है due to coalescence of several doline into dolines due to continuous solution and enlargement of dolines, ठीक है। जब इनलार्जमेंट होता है डोलाइंस का और बहुत सारे जो हमारे डोलाइंस होते हैं वो कंटिन्यूअस उनका सॉल्यूशन होते रहता है, ठीक है। अब आगे पास हमारे क्या है, due to collapse of upper roof of large cavities formed underground. जो हमारे पास अंडरग्राउंड फॉर्म्ड कैविटीज़ होती हैं तो उनका जो अपर रूफ होता है जब वो कोलैप्स करता है तब हमारा क्या बनता है, वालास बनता है। उसके बाद है due to coalescence of various sink holes, बहुत सारे सिंक होल्स के कोआलेसेंस करने की वजह से भी ये बनते हैं, ठीक है। स्मॉलर युवालाज आर कॉल्ड जमास, ठीक है। तो जब ये छोटा छोटा बन करके, मतलब जो छोटे छोटे युवालाज होते हैं हमारे, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं जमाज, ठीक है। यहाँ तक सबका एकदम क्लियर हो गया है। अब हम आगे पढ़ेंगे। आगे हमारे पास क्या है, आगे हमारे पास है पॉल्जेस, ठीक है। तो पॉल्जेस क्या होता है, most extensive larger than dolines, ये डोलाइंस से लार्जर होते हैं। डिप्रेशंस आर कॉल्ड पॉल्जेस। तो यही जो डिप्रेशंस हमारे बनते हैं जो बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव होता है और डोलाइन से लार्जर होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, पॉल्जेस कहते हैं, ठीक है। Are characterised by vertical side walls. इसमें क्या होता है, वर्टिकल साइड वॉल्स होते हैं। देख लो यहाँ पे वर्टिकल साइड वॉल्स दिख रहा है सबको, ओके। तो ऐसे बनते हैं ये। और क्या हमारे पास, Alluvial floors, independent surface drainage system on their floors, irregular borders and central lake, ये सारे होते हैं कैरेक्टरिस्टिक हमारे पोल्जेस के, ठीक है। अब है हमारे पास closed basins of elliptical shape having an area of up to 258 kilometre square, ठीक है। क्लोज्ड बेसिन्स होते हैं इलेप्टिकल शेप के, इलेप्टिकल मतलब जो हमारा क्या होता है एक शेप का हम बोल सकते हैं उसको, ठीक है, जिसका एरिया कितना है up to 258 kilometre square. आगे हमारे पास है found in karst region of Yugoslavia, ये कहाँ पे पाया जाता है बेसिकली यूगोस्लाविया के कास्ट रीजन में एंड जमाइका के, ठीक है। Believed to be formed due to downfolding and downfaulting of limestone areas due to earth movements, ठीक है। अब ये क्या है, बिलीव किया जाता है कि ये कैसे बनता है, डाउन फोल्डिंग की वजह से और डाउन फाउल्टिंग की वजह से। जो लाइमस्टोन है हमारा उसका जब डाउन फोल्डिंग होता है और डाउन फाउल्टिंग होता है अर्थ मूवमेंट्स की वजह से, तब ये बनता है हमारा, ठीक है। अब हमारे पास क्या है, according to B W Sparks. अब इनके अकॉर्डिंग क्या है, जो पॉल्जेस हैं वो क्या होते हैं, वो सॉल्यूशन फॉर्म्स नहीं होते हैं at all, but tectonic depressions. ये क्या होता है, टेक्टोनिक डिप्रेशंस होते हैं जो कि लाइमस्टोन के सॉल्यूशन के द्वारा मॉडिफाइड करे जाते हैं। लाइमस्टोन में, लाइमस्टोन का सॉल्यूशन जो होता है उसमें प्रिजर्व्ड होता है, ठीक है। तो ये हमारा था टॉपिक जो कि क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट टॉपिक में हम कास्ट वैलीज वगैरह के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, और नहीं समझ में आया होगा तो आप बता सकते हो।